इन दिनों सभी पार्टियां 2024 के चुनावों को लेकर सक्रिये नजर आ रखी हैं। कॉंग्रस के प्रदेश रध्यक्ष ओधेभान का भी वायान सामने आया। सब्धान में उसमें दो त्याई बहुमत लोग सवाम चाहिए उतना ही राज सवाम चाहिए और कम से कम आधी विधान सवाह में चाहिए। जब जाकर उसके लिए समय चाहिए। जो इलेक्षन कमीशन को इवियम चाहिए वो भी कम से कम 33 लाक इवियम की जरुत है। आज इवियम नौलाक है। नौलाक इवियम में आवशक्ता पड़े की 33 लाक की कम से कम। इवियम की मशीनें भी बनेंगे और देंगे उसका बजट है लोकेशन होगा बनके आएंगी उसमें भी समय लगेगा। तो यह जो है अभी सरफ डिस्टर्ब करने के लिए जो उनका भै है डर है जो इंडिया गटवंदन बना है उससे यह डर के और अपना कुछ मीडिया में इस तरह से करके और कभी भी ऐसे ट्वीट करके सेशन बलाते हैं यह एक सम्मिधान का भी अपमार है। इसके साथ ही उदेभान ने कहा कि पार्टी में भी कोटा सिस्टम नहीं चलेगा। पार्टी ने जिलवार अब्जरवर नियुक्त किये हैं। सिर्फ जिताओ और मजबूत कंडिडेट को ही टिकट मिलेगी। नहीं रहेगा कि पांच देदी उसको दस देजी उसको पंदर देजी उसको कोई सिस्टम में चलेगा। पूरा मेरिट पर होगा। और इसमें पार्टी अलग से सर्वे कराएगी। आप पार्टी की टिकेट देने की प्रणाली पर किस तरह से हाई कमान फैसला लेती है ये तो आने वाला समय ही तैकर पाएगा फिलहाल देखना ये होगा कि पार्टी कितने मजबूत उमिद्वारों को टिकेट देने में काम्याब रहती है सुर्या समाच्वार के लिए करनाल से हिमान शुनारंग की रिपोर्ट